Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज के वीडियो में आपको कुछ इस तरह का बेहतरीन इंट्रो बनाना सिखाने वाले हैं। दोस्तों अगर आपका नया YouTube channel है या फिर दोस्तों आप एक और नया YouTube channel खोलना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए ये इंट्रो बिल्कुल सूटेबल रहेगा। और अगर आप एक व्लॉग चैनल बनाना चाहते हैं तो ये इंट्रो उसके लिए तो सबसे बेस्ट रहेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल में Kinemaster एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके मोबाइल में पहले से है तो उसको ओपन कर लेना है। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने Kinemaster को ओपन करना है और यहाँ से प्लस पे क्लिक कर देना है और यहाँ से 16.9 का रेशियो सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मीडिया में जाना है। यहाँ देख सकते हैं मीडिया का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके दोस्तों आपको कुछ फ़ोटो लेकर आना है, यानी कुछ इमेज लेकर आना है जो कि आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको उस एप्लीकेशन का लिंक पता नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं जहां से आप इस फ़ोटो को, इन फ़ोटो को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से हम फ़ोटो ले लेते हैं दोस्तों। फ़ोटो लेने के लिए दोस्तों आपको बस इन पे क्लिक करते चले जाना है और ये फ़ोटो जो है आपके मोबाइल में हैं उनको आसानी से ये डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, इस तरह के कुछ 10-12 फ़ोटो ले लेना है और 10-12 फ़ोटो लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, कुछ 10-12 फ़ोटो जो हैं आपके उनका जो ड्यूरेशन है, यानी कि यहाँ पर देख सकते हैं इसका कितना है, अभी 4 सेकंड से ज़्यादा है, यानी 4.5 सेकंड का ड्यूरेशन है। इसको आपको ओनली कितना रखना है, आधा सेकंड से भी कम, यानी zero point five, zero point four के आसपास आप सबका रख के यहाँ से trim to right of play head कर दीजिए। यहाँ देख सकते हैं इसका ड्यूरेशन कितना है। तो मैं इन सबका ड्यूरेशन बहुत कम कर लेता हूँ, यानी घटा लेता हूँ। इनका सबका लगभग आपको 0.4 सेकंड रखना है ओनली। तो इतना रखने के बाद दोस्तों मैं अब आपको आगे बताता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, लगभग 10-12 इमेज का तो जो ड्यूरेशन है वो आपको आधे सेकंड से भी कम रखना है और कुछ 4 या 5 इमेज का ड्यूरेशन आपको 1 सेकंड रखना है, यानी जो बाद की इमेज है 4-5 इमेज उसका ड्यूरेशन आपको 5 या ए, मतलब एक, एक सेकंड से आसपास रखना है। बाकी की जितनी है यहाँ देख सकते हैं इन सबका ड्यूरेशन बहुत कम है, मैंने इस तरह से इनको काट कर कट कर लिया है और बाकी का इनका 1 सेकंड रख लिया है। अब दोस्तों आपको बस इसमें कुछ भी नहीं करना, इतना ही रहने देना है।
और यहाँ पर कुछ इमेज का जो साइज़ है यहाँ पर कम आ रहा है दोस्तों, आपको क्या करना है, प्रत्येक इमेज पे क्लिक करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और इसको अपनी उंगली की सहायता से, दोनों उंगलियों की सहायता से इस तरह से बड़ा कर देना है। और बड़ा करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ओके कर देना है। ऐसा आपको हर इमेज में करना है जिससे कि आपकी इमेज का जो साइज़ है दोस्तों वो परफेक्ट हो जाए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, बैक होके चले जाना है। अब आपको यहाँ पर प्लस, प्लस पे फिर से क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको 16.9 का रेशियो ले लेना है। अब दोस्तों आपको मीडिया में जाना है और यहाँ से बैकग्राउंड में जाकर आपको एक वाइट बैकग्राउंड ले लेना है। और इस वाइट बैकग्राउंड का दोस्तों आपको क्या करना है, कम से कम सिक्स सेकेंड के आसपास, मतलब इसका छः सेकेंड के आसपास इसका ड्यूरेशन रखना है। अब दोस्तों आपको यहाँ लेयर में जाना है और लेयर में जाने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट में जाना है और आपको टेक्स्ट लिख लेना है जो भी आप लिखना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर केवल मेरा नाम लिख रहा हूँ। तो नाम लिखने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पर पहले इसका जो कलर है वो ब्लैक कर लेना है। और ब्लैक कलर करने के बाद दोस्तों आप इसको बढ़ा लेना है यहाँ से खींच करके, इतना ही रखना, बढ़ाना नहीं है। और इसमें जाना है और यहाँ से आपका इसको ये वाला फ़ॉन्ट रखना है। और ये फ़ॉन्ट रखने के बाद यहाँ से ओके कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको क्या करना है, ये वाला फ़ॉन्ट लगा कर के अब आपको इसका जो ड्यूरेशन है उसको आपके बैकग्राउंड के बराबर कर देना है, यानी इसको फुल कर देना है। अब आप यहाँ से इसमें एनिमेशन लगाना है, इन एनिमेशन यहाँ से इसको फेड कर देना है, यहाँ से बैक हो जाना है। फिर आपको आउट एनिमेशन लगाना है और यहाँ से भी इसमें इसको फेड कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर इस तरह का ये आ रहा है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ एक चाबी का ऑप्शन दिखेगा ये वाला, इस पर क्लिक करना है और इसको एंड तक लेकर जाना है यहाँ पर। और इसका जो साइज़ है आपको कुछ इस तरह से बढ़ा देना है दोस्तों, इस तरह से। यहाँ देख सकते हैं मैंने इतना बड़ा साइज़ इसका कर लिया है। अब आपको इसको ओके कर देना है। यहाँ से अब हम देखेंगे कि ये इस तरह से आएगा, ये देख सकते हैं इस तरह से आ रहा है। अब दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ से इसको शेयर करके यहाँ से इसको एक्सपोर्ट कर लेना है, यानी इसको सेव कर लेना है अपनी गैलरी में। जैसे ये सेव हो जाए तो अब आपको आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सेव हो चुका है। अब आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद दोस्तों उसी फाइल में चलना है जहाँ पर हम अभी काम कर रहे थे। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारी फाइल आ चुकी है। अब आपको क्या करना है, लेयर में जाना है और यहाँ से मीडिया में जाना है और मीडिया में जाने के बाद जो अभी हमने एक्सपोर्ट किया था ये वाला, इसको लेकर आना है। दोस्तों इसको आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से इसका ड्यूरेशन फुल कर देना है। अब दोस्तों इसको यहाँ पर हमें नहीं लगाना है, मैंने आपको बताया था कि इसको कहाँ पे लगाना है, इसको आखिरी वीडियो के एंड में लगाना है। आपको इसको खींच करके आपको इसके बराबर कर देना है।
जो हमने एक एक सेकंड वाला लगाया था, इसको आपको वहीं पर पहुंचा देना है। यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों हमारा वीडियो कुछ इस तरह से प्ले होगा, यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने एक सेकंड से कम रखा है, आप चाहें तो देख सकते हैं इस तरह का इसमें आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, इस पर क्लिक करना है लेयर पे, और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ आपको एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको देख सकते हैं मल्टी स्क्रीन करेंगे तो इस तरह का आएगा और स्क्रीन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। तो यहाँ पर हमने स्क्रीन कर लिया है, इस पर ओके करना है। अब दोस्तों अब यहाँ पर हमारा ये देख सकते हैं बना के बन के तैयार हो चुका है इंट्रो। इसमें हमें बस ऑडियो और जोड़ना है तो इस तरह का आएगा। इस तरह का आने के बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं हमारा इंट्रो कुछ इस तरह से शो हो रहा है। तो अब दोस्तों यहाँ पर साउंड लगाना है, इसके लिए यहाँ ऑडियो पे जाना है और यहाँ से म्यूज़िक एसेट्स में जाना है और यहाँ से आपको ये वाला साउंड लगा लेना है। तो यहाँ मैं इसको एंड में शुरू में ले चलते हैं, यहाँ से इसको ओके कर देना है। यहाँ देख सकते हैं अब हमारा कुछ इंट्रो इस तरह से बनके तैयार हो चुका है। फ्रेंड ये इंट्रो बनके तैयार हो चुका है। इसका यहाँ से ऑडियो को कट कर देंगे, यहाँ की बाकी का जो ऑडियो है यहाँ से इसको ट्रिम टू राइट और प्ले हेड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको इसको शेयर करना है, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, साथ में इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।